नमस्कार, C I B India news देख रहे हैं आप। इस वक्त हम लोग आजमगढ़ जिले के जजी के मैदान में हैं और यहाँ पे आप मेरे पीछे देख रहे हैं कि बहुत सारा वर्क हो रहा है, काम हो रहा है, बहुत सारे सेटअप लग रहे हैं। ये क्यों लग रहे हैं, जब मैं इसको आपको बताऊंगा तो आप हैरान रह जाएंगे कि आपके शहर में एक ऐसा शानदार आयोजन होने जा रहा है जिसके गवाह आप सब लगभग पचास दिनों तक बनने वाले हैं। यहाँ पे एक से बढ़कर एक चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, जिसे देखने के लिए आपको दूर दराज के क्षेत्रों में जाना पड़ता है। कभी आपको आगरा जाना पड़ता है, कभी देश के बाहर जाना पड़ता है उन चीज़ों को देखने के लिए। लेकिन जो इस कार्यक्रम के आयोजक हैं वो लोग वो सारा सेटअप आपके आजमगढ़ के जजी के मैदान में कर रहे हैं, जिसे देख करके आप वाह वाह कर उठेंगे। तो देर ना करते हुए आयोजकों से हम लोग आपकी बातचीत कराते हैं और जानने समझने का प्रयास करते हैं कि यहाँ पे क्या चल रहा है। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका और अपना परिचय दे दीजिए।
जी, मेरा नाम पंकज मिश्रा है, मैं इस कैंप का इंचार्ज हूँ। और पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आप इस चीज़ों को जनता के बीच में पहुँचाने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए, बेसिकली क्या है कि आजमगढ़ की जनता को जो हमने ऑब्ज़र्व किया है कि यू पी, खासकर यू पी की जनता को कुछ नया, कुछ यूनिक देखने का बहुत मन रहता है और कुछ यूनिक आप लेके आइए तो यू पी की जनता दोनों हाथों से उसको स्वीकार करती है।
हम्म जी हम्म बिल्कुल सही बात।
तो ऐसा लगा कि आजमगढ़ में भी कुछ ऐसा दिया जाए लोगों को जो अभी तक नहीं हुआ है, जिसके लोग, जैसे अभी आपने बताया कि बाहर जाने का प्रयास करते हैं या अलग अलग सिटीज़, अलग अलग स्टेट्स में जाते हैं, तो वो सारी चीज़ें एक बैनर तले हमने प्रयास किया है कि यहाँ पे सजो करके ले आएँ।
हम्म हम्म जी जी
जैसे जैसे अभी तक हमको सहयोग और समर्थन प्यार मिलता रहा है, वैसा आजमगढ़ की जनता से भी सहयोग और प्यार की उम्मीद कर।
हम्म कौन सी कंपनी करवा रही है इसको?
जी, जय कैलामा एम्यूज़मेंट द्वारा ये आयोजित किया जा रहा है।
हम्म
और बेसिकली अभी हमारा अर्जुनगंज लखनऊ में प्रोग्राम कंप्लीट हुआ है।
अच्छा।
इसके पहले हम इलाहाबाद भी गए थे और प्रयागराज की जनता ने भरपूर सहयोग और समर्थन दिया और लखनऊ की जनता का भी भरपूर प्यार मिला।
अच्छा। हम्म
तो तीसरी कड़ी में हम आपके बीच में उपस्थित हैं आजमगढ़ में।
तो क्या क्या यहाँ पे आ, मतलब सिर्फ आजमगढ़ की ही बात नहीं करूँगा, ये मंडल मुख्यालय का जिला है, यहाँ गाजीपुर से भी लोग आते हैं, मऊ से भी आते हैं, बलिया से भी आते हैं, आसपास के बहुत सारे लोग आएंगे, तो उनको यहाँ पे क्या क्या देखने को मिलेगा?
जी जी बिल्कुल। देखिए, बेसिकली क्या है कि जैसे अभी आपने बताया कि आजमगढ़ छोटा मोटा शहर नहीं है और यहाँ पे जो पब्लिक की इनकमिंग है वो अलग अलग शहरों से भी है।
हम्म जी जी
तो प्रयास ये किया गया है कि कुछ ऐसा और अभी तक का बेस्ट दिया जाए जिससे लोग आकर्षित हों और आए और उनको दिमाग में एक ऐतिहासिक चीज़ आए कि हाँ, आजमगढ़ में कोई एक महोत्सव या आजमगढ़ में कोई एक ऐसी चीज़ लगी थी जो कि अभी तक के इतिहास में नहीं लगा था।
हम्म जी हम्म पंकज जी, तो कुछ चीज़ों का नाम बता पाएंगे कि क्या क्या चीज़ें हैं?
बिल्कुल बिल्कुल।
हम लोग चलते हुए बातचीत करते हैं और थोड़ा देखने का प्रयास करते हैं कि किस तरह से यहाँ पे काम हो रहा है।
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि हम लोग दुबई थीम कार्निवाल लगा रहे हैं।
हम्म
Dubai theme carnival basically Dubai theme पे बसा हुआ है और दुबई थीम होने के साथ साथ यहाँ पे आप देखोगे एफिल टावर भी है, बुर्ज खलीफा है, ट्विन टावर है, अल अलब है जो कि दुबई का फेमस सेवन स्टार होटल है।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
इसके अलावा हम अगर बात करें तो हम यहाँ पे जो विश्व की सब प्रसिद्ध चीज़ें हैं, जैसे सात अजूबे में आता है, वैसे ताजमहल भी हम यहाँ पे बना रहे हैं, स्टैचू ऑफ लिबर्टी भी हम यहाँ पे दे रहे हैं, मिरेकल गार्डन देंगे, लवर्स पॉइंट देंगे और लवर्स पॉइंट भी है।
हम्म। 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 लवर्स पॉइंट भी है, यानी सबका ख्याल रखा आपने।
और मतलब सबका ख्याल है, बिल्कुल हर जनरेशन का पूरा ख्याल है।
हाँ।
और इसके वर्ल्ड्स बिगेस्ट ईगल वो भी आपको यहाँ देखने को मिलेगा।
हम्म।
मतलब कुछ ऐसा संगम किया है हमने कि लोगों के मन में फिर शायद इच्छा ही ना रहे कि आगे हम और कुछ कहीं देखने जाएं।
हम्म। हम्म।
तो वो प्रयास ये किया है कि अभी तक का सर्वोत्तम आजमगढ़ में देने का प्रयास है अपना।
ये जो सारा सेटअप चल रहा है ये कितने दिनों में कंप्लीट हो जाएगा और मेले का उद्घाटन या आप मैं कहूँ इस फेस्टिव सीजन का, क्योंकि बहुत सारे फेस्टिवल भी लगातार आ रहे हैं जिसको देख करके आप लोग ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, तो ये कब से शुरू होगा, इसकी शुरुआत कब होगी?
जी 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 देखिए, प्रयास तो हमारा ये है कि जल्द से जल्द, जितने अधिक जल्दी से जल्दी हम इसको शुरू कर पाएँ, लेकिन ये मान के चलिए कि दो या तीन तारीख से हम इसको दो या तीन तारीख से इसको शुरू कर देंगे।
दो या तीन तारीख से, पचास दिन चलेगा।
पचास दिन चलेगा, बिल्कुल पचास दिन चलेगा। और पचास दिन मैं आपके चैनल के माध्यम से लोगों को आश्वस्त करता हूं कि उनको जो बेहतरीन चीज़ हम देने का प्रयास कर रहे हैं उनको निराशा नहीं हाथ लगेगी और उनका भरपूर प्यार और सहयोग हमको ज़रूर मिलेगा।
हम्म। अच्छा, तो जैसे मेले में बहुत सारी भीड़ होती है, मास में पीपल यहाँ पे आएंगे, तमाम चीज़ें देखेंगे, तो उनकी सुरक्षा वगैरह के दृष्टिकोण से अगर मैं पूछूं तो विशेषतः महिलाओं की, लड़कियों की, तो किस तरह के इंतजाम देखने को मिलेंगे?
जी हाँ, देखिए, यहाँ पे हमारे यहाँ सिक्योरिटी गार्ड्स तो हैं ही, वॉलंटियर्स हमारे अपने हैं जो कि जेके लम्मा अम्यूज़मेंट के हैं।
जी। हम्म।
इसके अलावा हमारे सिक्योरिटी गार्ड्स हैं, बाउंसर्स हैं जो कि लेडीज़ और जेंट्स दोनों हैं।
हम्म। हम्म।
हमने हर चीज़ का विशेष इंतजाम किया है। जैसे आप मेले में जाते हैं तो पब्लिक टॉयलेट का भी व्यवस्था है, लेडीज़ अलग है, जेंट्स अलग है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और हमारा जो ऑफिस कार्यालय है उसमें भी सारी सुविधाएं रखी गई हैं। फर्स्ट एड बॉक्स रहेगा आपको, सी सी टी वी कैमरा रहेगा जो कि बाकायदे पूरी ऑफिस से मॉनिटरिंग उसकी होती रहती है।
जी।
तो पूरा प्रयास ये है कि मतलब किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो। और हाँ, एक चीज़ बता दूँ, यहाँ मैं बताना भूल गया था कि पवन की भी गति से तेज़ चलने वाला घोड़ा भी हम आपको यहाँ पे दिखाएंगे।
अच्छा, ये जो ये जो चल घोड़ा एक बार दिखा दीजिए।
जी आप
मैं आया तो मेरे भी निगाह में सबसे पहले यही गया,
ये जब सारी चीज़ें डेकोरेट हो जाएंगी ना तो और बहुत खूबसूरत लगेगा।
बहुत खूबसूरत लगेगा। अभी तो सारा सेटअप हो रहा है।
अभी आप देख रहे हैं काम युद्ध स्तर पे चल रहा है।
जी जी जी।
और मैं चाहूँगा आपके चैनल के माध्यम से न्यायालय का भी शुक्रिया करना चाहूँगा जिन्होंने हमको ये मौका दिया कि हम जजी मैदान में लगा करके लोगों को कुछ यूनिक चीज़ दे सकें।
हम्म। हम्म। बड़ा ही क्रीम लोकेशन है यहाँ पे, कहीं से कोई आएगा, रोडवेज पास में है, न्यायालय में दूर दूर से लोग आते हैं, दूसरे जिलों के लोग भी आते हैं यहाँ पे अपने मुकदमों के आ, आ, मतलब देख रेख सुनवाई करन, करने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल
तो यहाँ पे तो आ, मतलब सबकी निगाह में रहेगा ये मेला।
बिल्कुल निगाह में रहेगा, इसीलिए हम चाह रहे हैं कि हम अपना सर्वोत्तम करें यहाँ पे और अधिक से अधिक लोगों तक हमारी बात पहुँच पाए और लोगों को मनोरंजन।
हम्म। अब तक किन किन शहरों में आपने किया है?
प्रयागराज में हमने किया है, इसके बाद हमने लखनऊ में किया है।
हम्म।
अब ये बहुत ही बेहतरीन रिस्पॉन्स रहा।
क्या रिस्पॉन्स रहा वहाँ का? हम्म।
मैंने मैं आपसे पहले ही स्टार्टिंग में ही बोला कि यूपी की जनता खासकर यूनिक चीज़ों को देखना पसंद करती है।
हम्म।
तो हम कड़ी पे कड़ी बढ़ाते जा रहे हैं। प्रयागराज में हमने जो किया उसे थोड़ा सा बढ़ करके हमने लखनऊ में किया और अब तो बहुत ही बृहद रूप में हम आजमगढ़ में करने जा रहे हैं इसको।
आपके साथी से एक सवाल लूंगा क्योंकि वो कुछ कह रहे थे। हाँ, हाँ बताइए, क्या कह रहे थे आप, कुछ कहना चाह रहे थे?
सबसे पहले मैं आप सभी लोग का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आप लोग हमारे ग्राउंड पे आए और छोटी सी छोटी चीज़ को आपने फोकस किया। और मैं आजमगढ़ की जनता को अपने माध्यम से ये कहना चाहता हूं कि एक बार आप ज़रूर आएँ और यूनिक चीज़ देखें, अच्छी चीज़ देखें। और इसी के साथ मैं आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ।
तो आप कितनी भीड़ की मतलब आप वो उम्मीद करते हैं कि यहाँ की पब्लिक कितना प्यार देगी और भीड़ के शक्ल में यहाँ पे आएगी और मेले का आनंद मिलेगी
दस लाख से ज़्यादा की पब्लिक आएगी हमारे पास।
पूरे पचास दिन के अंदर?
हाँ हाँ, और हम अच्छी चीज़ देंगे, बेहतर सुविधा देने की पूरी कोशिश करेंगे।
पंकज जी, एक सवाल, आखिरी सवाल है मेरा। आज की जो तनाव भरी ज़िंदगी है, है ना, हर काम में सुबह से उठे आदमी तो अपने काम धाम में लग जाता है, तमाम प्रेशर होता है और इसी महंगाई भी बहुत ज़्यादा है। इन सारी चीज़ों को देखते हुए इंसान रात दिन मेहनत कर रहा है, काम कर रहा है, उसे कहीं बाहर जाके घूम के घूम करके चीज़ों को देख करके रिलैक्स फील करने का मौका नहीं मिल रहा है। तो आप क्या कहना चाहेंगे जो सारे यहाँ पर आप चीज़ें प्रदर्शित करेंगे, जैसे दुबई का कुछ मॉडल है, कुछ स्टैचू ऑफ लिबर्टी का भी मामला है, वर्ल्ड लार्जेस्ट ईगल भी आप लोग बना रहे हैं, तो इन सब चीज़ों को देख करके पब्लिक कैसा महसूस करेगी?
ताजमहल भी है बिल्कुल। पब्लिक को मुझे लगता है कि पब्लिक को ये अपने आप में एक यूनिक कॉन्सेप्ट जो देखने को मिलेगा ना, उससे वो काफ़ी उत्साहित रहेंगे, प्रसन्न।
हम्म और तनाव दूर करने के लिए भी आना चाहिए।
तनाव बिल्कुल दूर करने के लिए आना चाहिए। मैं तो कहता हूँ कि लोग यहाँ की पिक जब डालते हैं, और मैंने तो खुद देखा है लोगों ने रील्स बना करके इंस्टाग्राम वगैरह पे डाला है कि क्यों जाना दुबई, जब दुबई का मज़ा जो है पचास रुपए में मिल रहा है तो दुबई जाने की क्या ज़रूरत है।
सही बात, वीज़ा पासपोर्ट तमाम था।
और इतनी सारी चीज़ें हम आपको दे रहे हैं, वीज़ा पासपोर्ट के बगैर दे रहे हैं। तो मैं तो चाहूँगा कि जनता आपके चैनल के माध्यम से जो लोग भी सुन रहे हैं वो आएँ, देखें हमने उनके लिए क्या बेहतरीन प्रयास किया है। और दोनों हाथों से मैं चाहता हूँ कि उनका प्यार मिले हमें और सहयोग मिले, क्योंकि हम तो प्रयास अपना पूरा सर्वोत्तम देने का कर ही रहे हैं।
तो चलिए भैया, तैयार हो जाइए। आ, सभी मैं तो अभिभावकों से कहूँगा, क्योंकि बच्चों के मम्मी पापा, बच्चे जब इस वीडियो को देखेंगे तो इस मेले में ज़रूर आने की ज़िद करेंगे और तब तक ये तैयार भी हो जाएगा। तो आप लोग भी तैयार हो जाइए। दो या तीन तारीख को यहाँ का ये जो बड़ा एक मेगा इवेंट है वो शुरू हो जाएगा और आजमगढ़ और आसपास के ज़िले के जो लोग हैं, जो बच्चे हैं, उनके लिए बेहद ख़ास होने वाला है। यहाँ पे वो तमाम सारी चीज़ें आपको देखने, सुनने, समझने को मिलेंगी, जिसे शायद देखने के लिए आपको कई दिन निकालना पड़ता है, कई दूर दराज के शहरों में जाना पड़ता है, दूर दराज के देशों में जाना पड़ता है। वो सारी चीज़ें आपके यहाँ पे सिचुएटेड होंगी। आइए और इस मेले का आनंद लीजिए। दर्शकों, मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि ये जो इवेंट है एक लार्ज इवेंट है और ये आजमगढ़ के जजी के मैदान में सिचुएटेड है। यहाँ पे सब कुछ व्यवस्थित किया जा रहा है। आप देख रहे हैं पीछे सारा काम चल रहा है। दो से तीन तारीख में इसे शुरू कर दिया जाएगा और आप तैयार रहिए इस मेले का आनंद लेने के लिए, इस इवेंट का लुत्फ उठाने के लिए। धन्यवाद।
C I B India news की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।